हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sankalp CSE चैनल पर। और जैसा कि CSAT 2023 का solution देख रहे हैं, आज 69 नंबर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, सेट ए का है, ठीक है। तो बाकी क्वेश्चंस का solution देखने के लिए आप मेरे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, CSAT 2023 के नाम से है, ऊपर आई बटन पर भी आ रहा है। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं 69 number. There are large number of silver coins, है ना, सिल्वर कॉइन्स ढेर सारे हैं, वेटिंग 2 ग्राम, 5 ग्राम, 10 ग्राम, 25 ग्राम एंड 50 ग्राम ईच, ठीक है। तो कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ठीक है, स्टेटमेंट वाला ये सवाल है। स्टेटमेंट 1 कह रहा है to buy 78 gram of coins one must buy at least 7 coins, ठीक है ना। और मतलब कि ये 2 ग्राम, 5 ग्राम, 10 ग्राम, 25 ग्राम और 50 ग्राम के बहुत सारे कॉइन्स हैं, है ना, सिल्वर कॉइन्स, ठीक है। और इसमें स्टेटमेंट 1 कह रहा है to buy 78 grams of coins, 78 gram coin खरीदने के लिए one have to must buy 7 coin कम से कम, and to weight 78 grams using these coins one can use less than 7 coins, ठीक है, समझ गए। तो वेट अगर करना हो 78 ग्राम्स तो मतलब 7 कॉइन से कम भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक बारी वीडियो पॉज कर कर खुद सॉल्व करिए, देखते हैं solution इसका। तो चूँकि यही कॉम्बिनेशन यूज़ करना है, 50, 25, 10, 5, 2, तो देखते हैं स्टेटमेंट 1 में जो 78 ग्राम सबसे कम कॉइन यूज़ करके कौन सा हो सकता है। तो सबसे पहले तो सबसे बड़ा 50 ले लेते हैं, ठीक है। तो अब क्या है, 25 लेंगे तो 75 हो जाएगा, लेकिन हमारे पास 3 तो है नहीं, सम नहीं आ पाएगा, तो 25 नहीं ले सकते हैं। तो उसके बाद क्या है, 10 ले लेंगे, है ना। तो 10 कितना लेना होगा, 2 10 ले लेंगे तो 70 हो जाएगा, 70। और अब क्या है, 5 और 2 करेंगे तो फिर से 7 हो जाएगा, ऑड 78 लाना है तो मतलब 2 को ही 4 बार लेना होगा, ठीक है ना। तो टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स कितने हो गए, 4 2 6 7, ठीक है। मतलब कि मिनिमम तो 7 कॉइन्स चाहिए ही इतने, है कि नहीं। तो स्टेटमेंट 1 सही है, 78 ग्राम कॉइन्स अगर बाई करना है तो कम से कम तो 7 कॉइन हमको लेने ही पड़ेंगे इस कॉम्बिनेशन में, ठीक है। तो चलिए अब स्टेटमेंट 2 देखते हैं। स्टेटमेंट 2 कह रहा है कि टू वेट 78 ग्राम्स, मतलब 78 ग्राम अगर वजन करना हो तो 7 ग्राम से 7 कॉइन से कम भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। हाँ, तो देखते हैं ऐसा कैसे हो सकता है। मान के चले मतलब अगर वेट करना है तो ये तराजू रहेगा ना, दोनों साइड ऐसा वेटिंग मशीन है ना, ऐसा एक रहेगा, मान के चलिए घंटी। तो यहाँ पे एक साइड में हम मान के चलते हैं कि 2.50 का रख देंगे, 100 ग्राम हो गया, ठीक है ना। और इधर जो है हम लोग दो सेवेंटी एट लाना है ना तो अस्सी हो जाएगा, है ना? तो दो दस का रखेंगे और एक दो का रख देंगे तो हो जाएगा ना। मतलब एक साइड में दो पचास सौ और दूसरे साइड में दस का दो और एक दो का, तो है ना, तो सेवेंटी एट वेट हो जाएगा, है कि नहीं? सौ में से घटा देंगे बाईस, सेवेंटी एट आ गया। तो मतलब कि पाँच कॉइन्स में भी हम लोग सेवेंटी एट वेट कर सकते हैं, वजन कर सकते हैं। तो ये भी स्टेटमेंट टू भी सही हो गया। तो मतलब कि स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट दो दोनों सही हो गया, ठीक है ना। तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, बोथ वन एंड टू, ठीक है। सॉल्यूशन तो काफ़ी अच्छा लगा होगा, ठीक है ना। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।